हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करते हैं आप लोग काफ़ी अच्छे होंगे। दोस्तों आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि आपको अपने किराने दुकान में कौन सी तराजू रखनी चाहिए, डिजिटल वेट वाली रखनी चाहिए या किलो बटखरा वाला। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों किलो बटखरा वाली काफ़ी ज़्यादा पुरानी हो गई है तराजू, अब ज़्यादातर लोग डिजिटल वेट वाली ही रखते हैं। बट मैं इस वीडियो में आपको सारी चीज़ें डिटेल में बताऊंगा, दोनों रखनी चाहिए या नहीं रखनी चाहिए, दोनों में से कौन सा best होगा, दोनों का काम क्या है दोस्तों, और दोनों का प्राइस क्या है। ठीक है, तो इस वीडियो में सारी चीज़ें मैं डिटेल में बताऊंगा, तो इसलिए इस वीडियो को प्लीज़ स्किप मत कीजिएगा। ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा दोस्तों। और दोस्तों मैं बता दूं कि मैंने अपने दुकान में दोनों तराजू रखा है और दोनों की ज़रूरत पड़ती है समय समय से। तो आगे जानेंगे इस वीडियो में सारी चीज़ डिटेल में। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले एक, एक छोटा सा आपसे रिक्वेस्ट है, हर बार की तरह अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कर लीजिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। तो दोस्तों मैं बता दूं कि मेरी जो ये वीडियो है थोड़ी सी लेट आ रही है। लेट आने का कारण क्या है कि दोस्तों मेरा जो मोबाइल है वो डेड हो चुका है, यानी कि ख़राब हो चुका है। ये वीडियो मैं अभी दूसरे किसी के मोबाइल से शूट कर रहा हूं दोस्तों। तो दोस्तों बहुत जल्द मैं नया मोबाइल लूँगा, उसके बाद से टाइम टू टाइम मेरी वीडियो आएगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए और ले चलते हैं आपको मैं सारी चीज़ें आपको डिटेल में वहीं पे समझाऊंगा, दोनों में से कौन सी तराजू वेस्ट best होगी दोस्तों। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
ये दोस्तों।
तो दोस्तों देख सकते हैं ये है मेरे पास दो तराजू, और जो कि एक डिजिटल वेट वाली है और यहाँ पे देख सकते हैं ये है किलो बटखरा वाली। आ, तो दोस्तों मैं बता दूं कि मैं इन दोनों को यूज करता हूं अभी दुकान में। और चलिए मैं दोनों को एक एक चीज़ एक एक करके समझाता हूं दोनों के बारे में, आपको कौन सी रखनी चाहिए या नहीं रखनी चाहिए या दोनों रखनी चाहिए। ठीक है, तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं डिजिटल वेट की। तो यहाँ पे आप पहले देख सकते हैं कि ये है दोस्तों ईगल प्लस की है। यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ कि ये ईगल प्लस की है और भी बहुत कंपनी की आती है जिसमें एक पोल वाली होती है दोस्तों, आगे डिस्प्ले होती है। तो दोस्तों मैं बता दूं कि इसमें भी डबल डिस्प्ले है, इधर भी दिखाई देती है और यहाँ दिखा दूं कि इधर भी साइड में कस्टमर को दिखाई देती है। ठीक है, तो दोस्तों ये ईगल प्लस की है और भी बहुत सारे कंपनी की होती हैं, होंडा की होती हैं, अलग-अलग कंपनी की होती है। तो यहाँ पे मैं इस पे आपको दिखा दूँ कि यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पे 30 केजी लिखा हुआ है मैक्सिमम आप यानी कि ये 30 किलो का कांटा है, हाईएस्ट आप 30 किलो तक इस पर वज़न कर सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों मैं बता दूं कि ज़्यादातर लोग किराना दुकान में 30 किलो के ही कांटा पे यूज करते हैं, यानी सामान मापते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसका मिनिमम तौलने का वज़न इसमें दिया हुआ है दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं मिनिमम इसका मापक 5 ग्राम है, यानी 5 ग्राम से लेके आप 30 किलो तक वेट इस पे कर सकते हैं इस कांटे पे।
और ये ईगल प्लस की है और यहाँ पे साइड में कुछ बटन दिया हुआ है, ठीक है। तो दोस्तों ये तो है इलेक्ट्रॉनिक वेट हो गया। अब बात करते हैं ये सही है या नहीं सही है। तो मैं बोलूँगा दोस्तों कि ये सही भी है और गलत भी है। तो आप पूछेंगे दोस्तों कैसे, तो दोस्तों मैं बता दूं कि मेरे साथ एक बार ऐसे धोखा हो गया, इसीलिए मैं ये ये तराजू ख़रीदा हूँ। तो मैं बता दूं कि दोस्तों इस पर क्या है, इसका फ़ायदा मैं बता दूं कि फ़ायदा क्या है कि अगर कोई कस्टमर दोस्तों अगर पाँच रुपये दस रुपये की सामान लेता है या दस बीस रुपये तीस रुपये का लेता है, जैसे कि सपोज that मान लीजिए कि चना दो सौ बीस रुपये किलो है, तो दोस्तों मैं समझाने के लिए बता रहा हूँ कि जैसे चना दो सौ बीस रुपये का है, अब जैसे कोई कस्टमर आता है बोलता है कि मुझे सैंतीस रुपये का चाहिए, अड़तीस रुपये का चाहिए, तो आप क्या कर सकते हो कि इस पर आप कैलकुलेटर से निकाल के इस पर जितना वज़न होगा सैंतीस ग्राम, अड़तीस ग्राम, उनचालीस ग्राम होगा, इस पर आप एक्यूरेट दे सकते हो। इसका यही फ़ायदा है कि आप इस पर जितना कस्टमर को ज़रूरत है उसके अनुसार आप इस पर माप करके दे सकते हो, इसका यही फ़ायदा है। और इसकी हानियाँ क्या है दोस्तों कि मैं बता दूं कि इसकी हानियाँ क्या है कि अगर आपके शहर में लाइट कट जाती है या ट्रांसफार्मर जल जाता है गांव का, तो ये चार्जेबल चार्ज नहीं होता है, तो आपका काम रुक सकता है, या इसमें इलेक्ट्रॉनिक प्रॉब्लम हो सकता है, जल गया, कुछ बैटरी ख़राब हो गई, तो इसमें आपको क्या होगा कि किराना दुकान में आपको थोड़ा बाधा डालेगा। और जैसे कि किराना दुकान चालू दुकान होता है, आपको भी पता है, कोई ना कोई कस्टमर दिन भर में आता ही है जिन पे आपको तौलने के लिए ज़रूरत पड़ती है, तो इसलिए आपको दिक्कत हो सकती है। तो दोस्तों मेरे साथ हुआ था एक बार, इसीलिए मैंने ये तराजू रखा था, जो कि मैंने पिछले वीडियो में बताया भी था कि मेरे गांव में ट्रांसफार्मर जल गया था, सात दिन तक लाइट नहीं आई थी, उसके बाद मैंने ये जाके ख़रीदा था। तो दोस्तों तो इसकी मैं प्राइस बता दूं कि इसकी प्राइस जो होती है, और दोस्तों मैं बता दूं कि इसकी लाइसेंस भी बनती है, ठीक है। जो लोग इसे ख़रीदे हैं मैं बता दूं कि इसकी लाइसेंस बनती है, मैं दिखा भी दूं। यहाँ पे ये मेरा लाइसेंस कांटा है जो कि मैंने यहाँ पे प्लेट लगा रखा है, ठीक है। तो ये इसका लाइसेंस बनाना पड़ता है, हर साल में दो सौ रुपये इसमें इसका चार्ज लगता है दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों इसका प्राइस की बात करूँ तो इसका प्राइस मैंने बत्तीस सौ रुपये में लिया था, ठीक है। ये बत्तीस सौ रुपये की आती है कांटा और इसका लाइसेंस भी बनवाना पड़ता है। अब बात करते हैं दोस्तों ये किलो बटखरा वाली की। तो दोस्तों किलो बटखरा वाली तो दोस्तों अभी भी चलती है, पहले से यही आती थी, अभी भी लोग इसे बाज़ार में आपको देखने को मिलती होगी। एक हैंड वाली होती है दोस्तों, जो कि सब्जी तौलने में यूज होता है। अब ज़्यादातर लोग यही रखे हैं, डिजिटल ज़माना हो गया है। तो दोस्तों इसका काम क्या है कि आपको लाइट रहे या नहीं रहे, ये आपको चौबीसों घंटा मदद करेगा। बस इसमें एक एक चीज़ का प्रॉब्लम होता है कि आप इस पर अठारह ग्राम, उन्नीस ग्राम, इक्कीस, बाईस ग्राम ऐसे नहीं वज़न कर सकते हैं, दिक्कत होती है। इसका जो है मापक बनाया हुआ है, यहाँ पे देख सकते हैं मैंने छः प्रकार का यहाँ पे रखा हुआ है यहाँ पे वज़न करने के लिए, जो कि ये पचास ग्राम का है। इससे भी छोटा आता है दोस्तों दस ग्राम का, तो वो मैंने नहीं रखा है। पचास ग्राम का इसका सेट आता है दोस्तों। तो ये पचास ग्राम है, ये सौ ग्राम है, दो सौ ग्राम और आधा किलो, एक किलो, दो किलो। तो दोस्तों मैं बता दूं कि जो आप इसे मार्केट से ख़रीदोगे तो ये आपको ये पाँच सेट एक साथ मिलता है और ये दो किलो वाला अलग से ख़रीदना पड़ता है। तो ये मैंने अलग से ख़रीदा है, इसके साथ नहीं मिला है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ये दस किलो का वेट यानी मशीन है, जो कि इस पर आप पंद्रह से बीस किलो तक वज़न कर सकते हैं। और भी इससे छोटा आता है जो कि पाँच किलो की भी रहती है कैपेसिटी वाली, ठीक है। तो इस पर आप आसानी से कस्टमर को दे सकते हैं, अगर लाइट रहे चाहे नहीं रहे। तो इसका मुझे यही एक फ़ायदा लगता है, तो मैंने दोनों ख़रीदा है। मैं आप लोगों को हमेशा रिकमेंड करूंगा कि आप अगर आपके पास पैसा है, बजट है, आप तो दोनों रखना चाहते हैं तो दोनों रख सकते हैं, ठीक है। नहीं तो आप डिजिटल वेट भी रख सकते हैं। दोनों में ज़्यादातर बेस्ट तो डिजिटल वेट ही है दोस्तों, आजकल ज़्यादातर लोग वही रखते हैं, ठीक है। तो दोस्तों मैं बता दूं कि इसकी प्राइस जो है, ये पूरा मतलब ये बटखरा जो सेट है, इस ये पंद्रह सौ रुपये में मुझे मिली थी। यानी ये सब जो ये आप देख रहे हैं बटखरा, इसका अलग से प्राइस छः सौ रुपये है दो किलो का। और ये साथ में अगर आपको मिलता है दोस्तों यहाँ पे साढ़े नौ सौ रुपये में ये मिलता है, ठीक है। ये एक किलो से लेके पचास ग्राम तक यानी साथ में लीजिएगा दोस्तों तो ये आपको साढ़े नौ सौ रुपये पड़ता है। और ये मैंने अलग से लिया है तो दोस्तों मुझे टोटल खर्चा पंद्रह सौ रुपये इस तराजू को लेने में लगा है। और इसका कोई लाइसेंस वगैरह नहीं लगता है, सिर्फ एक रसीद मिलता है। तो दोस्तों इसकी यही खासियत है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को दोनों कांटा के बारे में आपको समझ में आ गया होगा, जो कि मैंने पूरी समझाने की कोशिश की है कि इसका क्या फ़ायदा है, इसका क्या नुकसान है, क्या घाटा है, ठीक है। तो आप अपने अनुसार दोनों, अगर आपको इच्छा है तो दोनों रख सकते हैं, नहीं तो नहीं रख सकते, कोई एक रख सकते हैं, ठीक है। लेकिन ज़्यादातर दोस्तों मैंने जो बताया है कि ये इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, कभी भी ख़राब हो सकता है। जैसे कि मेरा मोबाइल अभी ख़राब हो चुका है, कोई गारंटी नहीं है। तो सपोज that मान लीजिए दोस्तों कि बाइक वाले का पेट्रोल ख़त्म हो जाता है या कुछ ख़राबी हो जाती है रास्ते में तो बहुत दिक्कत होता है। वही साइकिल वाला है कि दोस्तों कुछ ख़राब भी होता है तो वो हाथ में आसानी से उठा के लेके चला जाता है, उसी प्रकार का ये है, ठीक है। तो दोस्तों चलिए उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।